महाराष्ट्र विधान सबाचुनों महायूती जीत गया है यह जीत सिंपल नहीं प्रचंडर जीत है महाराष्ट्र के चुनावी नतीजों को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे महायूती की सुनामी आई है महायूती के सामने महावी कासा अगाडी पूरी तरह पस्त हो गया चरत पवार उद्धो ठाकरे और राहूल गांदी के नित्यत्ववाला MVA पचास सीटों पर सिमट कर है गया अब जब चुनावी नतीजे साफ हो गए है तो सब के सामने बड़ा सवाल है कि महाराष्ट का मुख्यमंत्री कौन होगा यह सवाल इसलिए भी एहम है क्योंकि सीएम पत को लेकर भाजपा और शियूसेना में खिचातान दिख रही है महाराष्ट में बीजेपी, शियूसेना और नसीपी की महायूती गटबंदन से अगला सीएम गौन होगा इस पर सस्पेंसी सस्पेंस है तरसल महाराष्ट चुनाव में भाजपा को मिली सीटों को देखकर फड़नविस कैम सीएम पत को लेकर एक्टिव हो चुका है बीजेपी की तरफ से देवें दर फड़नविस का नाम सीएम पत के लिए आगे बढ़ाया चारा है वही दुसरी तरफ एकनाश शिंदे भी आसानी से मानने को तेया नहीं है शिंदे ने एक बयान दे कर पेच और फसा दिया है महाराष्टर में सीएम के सवाल पर एकनाश शिंदे ने कहा जिसकी जादा सिठोगी उसका सीएम बने का ऐसा तैय नहीं हुआ है उन्होंने कहा महायूती के तीनों खटक दल के नेता बैट कर इस पर फैसला करेंगे देविन रफड़न विस भी कुछ ऐसा ही बोल रहे है उनका भी कहना है कि मिल बैट कर सीएम पर पर फैसला होगा